हरियाना में विधान सभा चुनाम नजदी का रहे हैं इसी को लेकर हर पार्टी के कारेकरता विधान सभा टिकट पाने के लिए अलग-अलग तरीके से जुगत लगाने में जुट गए है ऐसा ही एक नजारा हन्याना के फरिदाबाद के बलब घड विधान सभा में देखने को मिला जहां बलब घड स्तित सेक्टर 3 में कैबिनेट मंतरी मूल्चन शर्मा की विधान सभा में बीजेपी कारेकरता भारत बूशन ने शक्ति प्रदर्शन कर टिकट पर अपने दाविद करेंगे और जनता के बीच जाकर सेतु का काम करेंगे वहीं उन्होंने कहा कि पार्टी कारेकरता का काम और कारेकरता के प्रती जनता का प्यार देखना चाहती है इसी को लेकर उन्होंने विधान सभा में एक जन सभा का आयोजन किया जिसमें उन्हें लोगों का भरपूर प चाहूंगा कि आपका सभी कारेकरताओं का स्वागत है और बल्लवगड का जो असीन प्यार मुझे मिल रहा है यह मैं आपको बताना चाहूंगा मुकेश जी मात्र चार कलोनियों का प्रोग्राम है नार सिंग कलोनी शीव कलोनी भगस सिंग कलोनी और सेक्टर तीम अगले संड को हमने कारेकरम किया आधश नगर सुभाश नगर वहां में इतना प्यार मिला आज इन चार कलोनी के लोगों ने मान सम्मान से मुझे बुलाया है और अगर बल्लवगड के तना प्यार मिलेगा तो निश्चित तोर पे इस प्यार के हर इस आशिरवात के हर एक चीज को मैं इनकी सेवा करके राजनीति के मात्यम से इनके साथ इनके सुक दुख का सहभागी बनूगा तभी मैं इनका रिन उतार पाऊंगा इस कारेकरम से क्या माने कि भारत भूसन बल्लागड ज़ान सवा से तयारी कर रहे हैं पूरी तरीक से माना जाएं देखे यह तो बहुत पहल है कि पाइटे अलगामान कारें देखना चाहती है तो इस आप देख रहे हैं युवाओं का प्यार मात्र शक्ति अंदर वेठी है बुजरुगों का आशिरवात निश्य तोर पे मुझे उमीद है कि भाजपा एक अच्छे कार्य करता को यह मौका देगी कि वह अपने शहर क कि पलाबड़ा है जिसने शिक्षा घ्रेंड करी है जिसमें वह खेला कुदा है और उसक्दुक को जानता है ऐसे किसी युवा को इस बार भाजपा मौका देगी बल्लवगड के बात करें तो यहांते केमिनेट मंत्री है मुल्चन सर्मा क्या लगता है कि अगर भारत बूसन को जनता चुंकी है तो क्या ड्रीम प्रोजेक्ट रहेगा बल्लवगड के लिए देखे बल्लवगड मैंने पहले भी कहा है एक एतियासिक नगरी और एतियासिक न पिछले 10 सालों में भाजपस्रकार ने किया है उसको और तेज किया जाए और विकास और विकास करने वाले लोगों के बीच में नेता और आम जनता के बीच में एक सेतुबा काम बनने का मेरा कारे रहेगा मैं एक सेतुबा करना चाहता हूं और बल्लवगड की आवाज को व और मंत्री भी हैं वो तो मेरे बड़े भाई हैं उनका हमिस्ता सम्मान रहा है लेकिन उसके लावा मुझे ग्यान नहीं है कि मेरे अलावा कोई बाजबाता कोई कार्य करता है आप दिनाज़वा मांग रहा है और मुझे पिश्चित यह उमीद है कि आप कोई दो महीने बचे आएगा नहीं तो हमें और मंत्री जी जिसको परशाद मिल जाए सब अच्छा है परीदबाद से मनोद सुर्यवनिशी की रिपोर्ट